Hello friends, welcome back to my channel. तो मैं हूँ प्रीति और मेरा चैनल Priti creation में आज आपका स्वागत है। दोस्तों, क्या आप जानते हैं vitamin E का कैप्सूल हमारे लिए कितना यूज़फुल होता है? ये हमारे हेयर्स के साथ साथ हमारी स्किन के लिए भी कितना ज़्यादा यूज़फुल होता है। तो आज के वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं कि vitamin E हमारी स्किन के लिए, हमारे हेयर के लिए, हमारी ऑल बॉडीज़ के लिए कितना यूज़फुल होता है। तो सबसे पहले जान लेते हैं कि vitamin e capsule हमें मिलने वाला कहाँ है। तो दोस्तों, आप vitamin E का कैप्सूल आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पर मिल जाएगा। ये तीस रुपये का, बीस रुपये का पत्ता आपको आसानी से कहीं पर भी मेडिकल स्टोर पर या किराना स्टोर पर इजीली मिल जाएगा। तो आइए हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, अगर वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिए। मेरे चैनल पर आप नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और अगर आपको मेरा वीडियो थोड़ा सा भी यूज़फुल लगता है तो आप अपनी फैमिली और फ्रेंड के साथ इसे ज़रूर शेयर कीजिएगा दोस्तों। तो आइए vitamin E का फ़र्स्ट स्टेप हम जानते हैं। दोस्तों देखिए, आप जैसे कि देख रहे हैं बॉल में मैंने लिया है टोमेटो जूस। अभी हम इसे यूज़ करने वाले हैं अपनी hair ग्रोथ के लिए। hair ग्रोथ के लिए vitamin E का जो कैप्सूल है वो कैसे यूज़फुल होता है आज ये जान लेते हैं। देखिए, मैंने टोमेटो को ग्राइंड करके उसका जूस पहले ही निकाल लिया था। अभी मैंने एक vitamin E का कैप्सूल का ऑयल इस लोशन में डाल लेना है और इस लोशन को मुझे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है दोस्तों। Vitamin E जो है हमारी हेयर के लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होता है। हमारे हेयर्स की स्कैल्प में जाकर हमारे हेयर्स ग्रोथ में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है। देखिए दोस्तों, इस लोशन को हमें इस तरह से पूरी तरीके से मिला लेना है। फिर हमें अपने हेयर्स की स्कैल्प से इसे पूरी तरह से मसाज कर कर ओवरनाइट ऐसे ही छोड़ देना है। देखिए, इसे आप, आपने पूरे हेयर पर नहीं लगाना है, अपने हेयर्स की स्कैल्प पर लगाना है, जिस तरीके से मैं आपको वीडियो में बता रही हूँ। देखिए, आपने इसे अपने हेयर्स की स्कैल्प पे पूरी तरह लगा देना चाहिए। Vitamin E का जो कैप्सूल है आपके हेयर्स को शाइनी बनाएगा, आपकी हेयर्स ग्रोथ में बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। अगर आपको डेंड्रफ की प्रॉब्लम है वो भी सॉल्व करेगा। आपके हेयर्स अगर दो मुँह है बाल है आपके हेयर्स में, उस प्रॉब्लम को भी सॉल्व करेगा। कुल मिला के आपके बालों को बहुत ही शाइनी, चमकदार और सुंदर बना देगा दोस्तों। Vitamin E के वैसे तो बालों के लिए इतने फ़ायदे हैं कि अगर हम इसका यूज़ करें तो मात्र एक हफ्ते में ही हम अपने हेयर्स ग्रोथ देख सकते हैं। अब बात आती है vitamin E के दूसरे नुस्खे की। तो दोस्तों, vitamin E की जो दूसरी रेमेडी है वो है डार्क स्पॉट रिमूव करने की। तो देखिए, मैंने फिर अगेन एक बॉल ली है, उसमें लिया है vitamin E का ऑयल। मैंने vitamin E का जो कैप्सूल है उसका ऑयल निकाल लिया है। अब जो इसमें हम सेकेंड इंग्रेडिएंट लेने वाले हैं दोस्तों, वो है कोकोनट ऑयल। और कोकोनट ऑयल हमारी स्किन के लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल होता है। आप सभी को वैसे तो पता ही होगा कि कोकोनट ऑयल हमारी ब्यूटी के लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल होता है। ये हम स्किन के लिए बना रहे हैं, ये जो टोनर है, ये जो लोशन है, हम हमारी स्किन के लिए बना रहे हैं। और जो तीसरा इंग्रेडिएंट हमने लिया है वो दोस्तों है हनी हनी में कुछ ऐसे एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो हमारे डार्क स्पॉट्स को रिमूव करने में बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होते हैं। अगर आपके चेहरे पर बहुत ज़्यादा दाग धब्बे हैं, पिगमेंटेशन है, झुर्रियाँ हैं, छाइयाँ हैं, ये सारी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करता है। तो आपको इस तरीके से अपने पूरे फेस पर जहाँ पर भी आपको डार्क स्पॉट है इसे अप्लाई कर लेना है और अप्लाई करने के बाद ओवरनाइट छोड़ देना है। अगर आप कंफर्टेबल है तो इसे ओवरनाइट छोड़ दीजिए और अगर आप कंफर्टेबल नहीं है तो आप इसे दो घंटे रखने के बाद आप इसे वॉश कर लीजिए। तो देखिए दोस्तों, ये हमारी दूसरी रेमेडी कंप्लीट हो गई है। वैसे तो vitamin E के यूज़ हमारी स्किन और हेयर्स के लिए बहुत ही ज़्यादा है और ऐसा कोई भी क्रीम और ऑयल नहीं है जहाँ पर vitamin E होता ही नहीं है। देखिए दोस्तों, अब बात आती है तीसरे नुस्खे की। तो तीसरे नुस्खे में हम बात करने वाले हैं vitamin E के under eye under eye dark circle के बारे में। Vitamin E हमारे अंडर आई डार्क सर्कल को पूरी तरह से रिमूव करने में बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होता है। देखिए, काली काली आंखें किसे पसंद है? डार्क आंखों में डार्क सर्कल किसे पसंद है? तो मैंने लिया है vitamin E का ऑयल। कहने का मतलब है vitamin E का एक कैप्सूल का ऑयल निकाल लिया है, दूसरा मैंने एलोवेरा जेल लिया है। आप सभी वैसे तो जानते ही हैं कि एलोवेरा जेल हमारे डार्क सर्कल्स को रिमूव करने में बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होता है। तो आपने इन दोनों को मिला लेना है और अपने डार्क डार्क सर्कल पर लगा लेना है। आप पूरी रात इसे रखे रहने दीजिए और इस नुस्खे को आप पूरा एक हफ्ता उपयोग कीजिए। आप देखेंगे कि एक हफ्ते में ही आपके डार्क सर्कल पूरी तरह से रिमूव हो जाएंगे और आपकी आंखें बहुत ही सुंदर, चमकदार और शाइनिंग नज़र आएगी। और आंखें सुंदर हो तो फेस तो सुंदर नज़र आता ही है। तो आपको आप इसी तरीके से vitamin E का यूज़ अपने डार्क सर्कल पर करना है। तो इसी तरह से बात आती है अब दोस्तों हमारे चौथे नुस्खे की या चौथे रेमेडी की। तो अब बात करते हैं कि vitamin E स्ट्रेच मार्क को किस किस तरीके से रिमूव करता है। तो देखिए, इस चौथे नुस्खे में भी हमें vitamin E का जो ऑयल है उसे निकाल लेना है दोस्तों। दोस्तों, vitamin E में कुछ ऐसी प्रॉपर्टीज़ होती है जो हमारे स्ट्रेच मार्क को पूरी तरह से रिमूव कर देती है। अगर vitamin E का हम एक से दो हफ्ता लगातार यूज़ करते हैं तो हमारे स्ट्रेच मार्क पूरी तरह से रिमूव हो जाते हैं। अभी हमें इस रेमेडी को बनाने के लिए vitamin E का ऑयल तो लेना ही है, साथ में हमने इसमें थोड़ा सा आलमंड ऑयल मिलाया है क्योंकि आलमंड ऑयल भी हमारे स्ट्रेच मार्क को रिमूव करने में बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होता है। तो दोस्तों, इस तरीके से आपको इन दोनों को मिलाकर अपने स्ट्रेच मार्क पर अप्लाई कर लेना है और अप्लाई करके आप ओवरनाइट छोड़ दीजिए। इस नुस्खे को आप एक हफ्ता आजमाइए। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, चैनल सब्सक्राइब कीजिए और अपनी फैमिली और फ्रेंड के साथ इसे ज़रूर शेयर कीजिए। Thanks for watching friends.